इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Etilaam Pro 20 Tablet एक डॉक्टर के पर्चे की दवा है जिसे एंग्जायटी डिसऑर्डर के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य और अत्यधिक गतिविधि को कम करके मस्तिष्क को शांत करता है। यह हृदय और रक्त वाहिकाओं के कुछ केमिकल मैसेंजर के एक्शन को भी ब्लॉक करता है। Etilaam Pro 20 Tablet को खाली पेट लेना चाहिए। हालांकि इसे हर दिन एक तय समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि में लें क्योंकि इसमें आदत निर्माण क्षमता है। अगर आप इस दवा की कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए उसे ले लें। चाहे आप बेहतर महसूस करें तो भी इलाज का पूरा कोर्स खत्म करें। ये आवश्यक है कि इस दवा को अचानक से लेना बंद न करें क्योंकि इसके कारण विड्रॉल लक्षण हो सकते हैं। यह दवा लेने के दौरान शराब के सेवन से बचें क्योंकि इससे दवा का प्रभाव कम हो सकता है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में उलझन, याददाश्त बिगड़ना, धीमी हृदय गति, थकान और बुरा सपना शामिल हैं। इससे चक्कर आने और नींद आने जैसी समस्याएं आ सकती हैं। इसलिए जब तक आपको पता न हो कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें एकाग्रता की ज़रूरत होती है। अगर आपको इलाज के दौरान अपने पैरों या टखनों के आसपास सूजन, अचानक वजन का बढ़ना या सांस की कमी का अनुभव हो तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आप लिवर की बीमारी से पीड़ित हैं तो दवा लेने के दौरान सावधानी बरतें। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप गर्भवती है, प्रेगनेंसी प्लान कर रही है या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।